हेलो दोस्तों, मैं हूं मुनीश देवगन। लोकसभा चुनाव बेहद करीब आ चुके हैं और आप हमारा चुनावी कैप्सूल शो देख रहे हैं, उसको प्यार दे रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आज हम बात कर रहे हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ के स्टार कैंपेनर्स की, जिसमें कुछ बड़े नाम नदारद हैं, उनको देख के हैरत भी हो रही है। मेरे साथ शशि हैं और गुलविश हैं। इसी पे हम लोग बात करेंगे कि कौन कौन सी पार्टीज़ ने कौन से स्टार कैंपेनर्स को इस बार नहीं रखा है। शशि, आपसे पूछता हूँ सबसे पहले, bjp की लिस्ट में कौन से ऐसे नाम हैं जो आपको हैरत में डाल रहे हैं, नहीं हैं जो?
हैरत में बहुत कम मुनीश, क्योंकि मुरली मनोहर जोशी और लालकृष्ण आडवाणी जो बहुत साफ था कि शायद नहीं होंगे, उसके पीछे टिकट उनको नहीं दिया गया, जो बड़ी वजह बताई गई वो एज बताई गई। हालांकि बाकी के पार्टीज़ ने उस पर बहुत अपोज किया है, बहुत साफ शब्दों में कहा है कि आप तो अपने सारे बड़े लोगों का ही रेस्पेक्ट नहीं कर सकते। और जिस तरीके से आडवाणी के साथ बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, एक के बाद एक तमाम इंसिडेंट्स हुए हैं, तो बार बार उसे लेकर के भी विपक्ष निशाना साध रहा है। तो स्टार कैंपेनर्स, चाहे आप आम आदमी पार्टी की बात कर लें जिनकी लिस्ट आ चुकी है, चाहे आप बात कर लें समाजवादी पार्टी की जिनकी लिस्ट थोड़ी देर और थोड़े और दिनों पहले आ गई थी, या फिर आप bjp की बात कर लें, एक्सपेक्टेड था कि यही होगा, ये हो सकता है कि ये नाम ना हो। जैसे लालकृष्ण आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी इधर नहीं है। आम आदमी पार्टी की हम बात करें तो अलका लांबा नहीं है, जिनके बारे में हमें बहुत साफ था कि नहीं होंगी। कुमार विश्वास नहीं है, जो बहुत पहले से ही पूरी तरह से एकदम ऑपोजिशन में नज़र आ ही रहे हैं। एक नाम जो चौंकाता है, जो आपने पूछा, वो अमानतुल्लाह खान का है, क्योंकि अमानतुल्लाह खान ने, आपने देखा होगा गुलविश, इतने सारे मुद्दे रहे हैं, इतनी सारी बातें रही हैं, बहुत सारी कंट्रोवर्शियल चीज़ों में अमानतुल्लाह खान हमेशा रहे हैं। कुमार विश्वास वाला जो पूरा मुद्दा था कि रात को 3 बजे अरविंद केजरीवाल पहुंचे थे मनाने के लिए, उसके पीछे भी अमानतुल्लाह खान थे, जिसमें कुमार विश्वास ने कहा था कि किसी का हाथ है इनके सिर पर जिसके चक्कर में ये सारी चीज़ें हो रही हैं।
देखिए, अमानतुल्लाह के साथ ये हुआ है शशि कि उन्होंने ना बहुत नेगेटिव पब्लिसिटी दी है पार्टी को। पार्टी ने हालांकि उनको बचाया,
ऐसा नहीं कह सकते कि पार्टी ने उनको मोहरा बनाया, जो कि कुमार विश्वास कह रहे थे कि नेगेटिव पब्लिसिटी, जो जो सारे काम बुरे कराए जा रहे हैं जिसको डायरेक्टली अरविंद केजरीवाल नहीं कर सकते, वो सब किसी और की शह पर हो रहे हैं।
शायद इसीलिए अमानतुल्लाह का नाम स्टार प्रचारकों की लिस्ट में नहीं है।
नहीं है।
साथ में एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट मुझे ये लग रहा है मुनीश कि जब मुरली मनोहर जोशी और लाल कृष्ण आडवाणी का नाम नहीं आया तो बाकायदा जो हमारे जो ट्वीट करते हैं मुख्यमंत्री, उन्होंने कहा कि क्या हिंदू रीति रिवाज में बड़ों का सम्मान होता है, और सीधे तौर पे बड़ों को निकाल दिया।
लालकृष्ण,
लेकिन अगर आप देखें, केजरीवाल ने, आम आदमी पार्टी ने प्रशांत भूषण के साथ किया, योगेंद्र यादव की क्या साथ किया, तो आप कैसे किसी और को बोल सकते हैं जब आपकी खुद की पार्टी के साथ ये हुआ।
इनके सभी फाउंडर मेंबर्स। हाँ हाँ,
अमानतुल्लाह की नेगेटिव पब्लिसिटी, अलका लांबा, शशि अलका लांबा कितना कितना अच्छे से हर बात बोलती थी, हमेशा सपोर्ट किया है पार्टी को, लड़ी हैं, उनका नाम बहुत अच्छी स्पोक्स पर्सन है और शायद वो कहीं ना कहीं आहत उन्होंने महसूस किया।
अलका लांबा बहुत अच्छी स्पोक्स पर्सन थी।
नहीं, भारत रत्न वाला जो अवार्ड को लेकर के जो हंगामा शुरू हुआ था विधानसभा में, जब अलका लांबा ने बहुत मुखर होकर अपनी बातें सामने रखी, उन्होंने कहा ये प्रस्ताव मैंने नहीं लाया, ना ही मेरा इसमें नाम शामिल था, तब से वहाँ मनमुटाव शुरू हुआ। और ये शुरू हुआ कि उसके तुरंत बाद उनको सारे ग्रुपों से हटा दिया गया, उन्हीं की कॉन्स्टिट्यूंसी में जाकर के अरविंद केजरीवाल सभा करके आए और उनको बुलाया तक नहीं, उनको पता तक नहीं था इसके बारे में।
उनको बुलाया भी नहीं।
तो बहुत सारे इंसिडेंट्स ऐसे थे जो हमें ये बता रहे थे, ये पूरी तरह से साइन था कि नहीं नहीं अब ये अंदर नहीं है। यहाँ तक कि अलका लांबा ने तो ये भी कह दिया कि अगर मुझे welcome करेगी congress तो मैं वापस चली जाऊँगी, वो मेरी अपनी पार्टी है, वो मेरी पुरानी पार्टी है,
कहीं ना कहीं ये शायद संकेत था आम आदमी पार्टी के लिए कि अगर आपने ऐसा किया मेरे साथ तो मेरे पास ऑप्शंस हैं, ऐसा नहीं कि मेरे पास ऑप्शन नहीं है।
तो मेरे पास ऑप्शन है।
तो ये राजनीति है, इसके बारे में हम सारी अपडेट आपको सारा एक साथ मिक्सचर करके बताते हैं ताकि आपको पता चले कहाँ कहाँ क्या हो रहा है। साथ में हम समाजवादी पार्टी की बात करें तो जयाप्रदा का उस पार्टी से जाना, आपका क्या रिएक्शन है?
वो तो मतलब ये भी श्योर था कि जिस तरीके से दो लोगों के, आप देखिए ना, अमर सिंह के बहुत क्लोज मानी जाती हैं जयप्रदा, और कहा यह जाता है कि शेडो हैं वो उनकी, जो अमर सिंह कहेंगे वही वो करेंगे। अमर सिंह और अखिलेश यादव के संबंध बहुत ज़्यादा ख़राब थे। मुलायम सिंह यादव के साथ संबंध बहुत अच्छे रहे अमर सिंह के, लेकिन जब से पार्टी की कमान अखिलेश यादव के पास गई, सारी चीज़ें गड़बड़ हो गई और उनके संबंध बहुत ज़्यादा ख़राब रहे। बहुत बार हमने मनमुटाव, खींचतान, तमाम चीज़ें देखी, आरोप प्रत्यारोप देखे। तो जब वो उन्होंने लिखा ना चौकीदार अमर सिंह, तभी क्लियर हो गया था कि सारी चीज़ें इधर खिसक गई हैं और बहुत जल्दी इसके कुछ परिणाम नज़र आएंगे, और वो नज़र
और वो
हालांकि
आ गए।
आप कुछ कहना चाहेंगे?
जयाप्रदा अगर bjp में गई तो उन्होंने करियर अपना टीडीपी से शुरू किया, उसके बाद समाजवादी पार्टी गई और अभी यहाँ आई हैं तो आगे कहीं और भी जा सकती हैं, यही राजनीति है।
पार्टी में पहुंचे
सपना चौधरी की बात कर लेते हैं।
सपना चौधरी थोड़ी कंफ्यूज हैं इस समय सपना चौधरी, क्योंकि congress के लिए अपने दरवाजे उन्होंने बंद कर लिए हैं जिस तरीके से सारा ड्रामा हुआ।
सपना बहुत बहुत सुर्खियों में है वो।
लेकिन अगर bjp में जयाप्रदा गई तो आज congress ने भी चौका मारा और
लेकिन
उर्मिला मातोंडकर
उर्मिला को शामिल कर लिया। कहा जा रहा है कि मुंबई में जो शहरी वोटर है उसको लुभाने के लिए उर्मिला को लाया गया है और उनको जिस तरीके से कहा गया कि आप चुनाव लड़िए और आप जीतेंगे तो हो सकता है कि सरकार आए तो आपको मंत्री भी बनाया जाए।
बना दिया जाए
मुनीष, उर्मिला की जो इमेज है बहुत पॉजिटिव, बहुत मेहनतकश एक्ट्रेस, कलाकार की तरह रही है।
तो हालांकि नहीं गुलबीश, इससे मैं इत्तेफाक नहीं रखता, क्योंकि उनका जो करियर किसी समय पे था, इस समय ढलान पे था और हर आदमी चाहता है कि उसको एक ऐसा मौका मिले, वो सामने आए और लोग उसको देखें दोबारा से, उसके टीआरपी फिर से बढ़े।
पूरी तरह से, रिवाइव कर सकें खुद को बड़े।
तो क्योंकि उसको सीधा लोकसभा टिकट मिल रहा है। लेकिन जो खबर एक और सामने आ रही है कि जो मुंबई में जो लोग हैं, जो congress के वहाँ के कार्यकर्ता हैं, वो बड़े नाराज़ हैं कि एकदम से पैराशूट से उम्मीदवार उतर रहे हैं। ऐसे ही सेम दिल्ली की अगर बात करें तो दिल्ली में जब bjp के जो बड़े नेता थे उन्होंने जो लिस्ट मांगी कि सातों सीटों पे हम किन लोगों को खड़ा करें, आप ज़रा लिस्ट भेजिए, तो bjp की जो शहरी इकाई थी दिल्ली की, उन्होंने जो नाम भेजे उसमें नई दिल्ली से जो 3 नाम भेजे उन्होंने, उसमें गौतम गंभीर का नाम नहीं था।
मनोज तिवारी हैं।
तो शीर्ष नेताओं ने डांटा और कहा कि एक बार फिर से इसको रिवाइज करिए और देखिए कौन से नेता जो आप दे रहे हैं वो।
लेकिन इस बात पे मेरा बहुत ऑब्जेक्शन है मुनीश, जो हमारे जो तमाम कार्यकर्ता तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के धूल फांकते हैं, लाठियां खाते हैं, वाटर कैनन जिन पर इस्तेमाल किया जाता है, 5 साल वो हमेशा बुरी हालत में रहते हैं। उन्हीं कार्यकर्ताओं में से एक जिसको टिकट मिलना चाहिए, जो कि लीडर है वहाँ का, जो तमाम चीज़ों को लीड कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है अपनी पार्टी को, उसको पूरी तरह से बाईपास करके, पूरी तरह से उसका बाइकआउट करके आप किसी और को पैराशूट से लैंडिंग करा देते हैं। जिसमें हेमा मालिनी का नाम बहुत साफ साफ शब्दों में मैं बार बार लेती हूँ। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है, आपने क्या महसूस किया कि हेमा मालिनी ने कितने दिन वहाँ रह करके समय बिताया, कितने सारे लोगों को जानने की कोशिश की? आपको महसूस ही नहीं होगा कि ज़मीन से जुड़ी हुई वो नेता हैं। उनको गर्मी लगने लगती है, वो लोग अगर बहुत ज़्यादा पहुँच जाएं तो बहुत इरिटेट हो जाती हैं।
वो शोज में भी जाती हैं, वो जज भी करती हैं, she is very busy.
हाँ, और उनका पहला जो प्यार है वो एक्टिंग है, वो हमेशा वो कह चुकी है इस बात को,
लेकिन यही भारत की जनता है, क्योंकि सेलिब्रिटीज़ को जिताने का ट्रेंड बहुत पहले से शुरू रहा है।
जो उनको वोट देती है और जिताती है।
हर पॉलिटिकल पार्टी ने इसका प्रॉपर यूज़ किया है। उनको पता है कि कार्य
लेकिन हमने लोगों को हारते हुए भी देखा है। गोविंदा इसमें बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, और भी 2-3 नाम मुझे याद नहीं आ रहे जिसमें मैंने देखा कि पहली बार लोगों ने जिता दिया, लेकिन सेकंड टाइम में इतनी बुरी हालत हो गई उनकी। यानी लोगों को ग्लैमर से ठीक है आपको वोट कर दिया, एक्सपेक्टेशंस थी कर दिया, काम आपको करना पड़ेगा, नहीं करेंगे तो नहीं चल पाएगा।
काम करना पड़ता है।
एक में ये जो बहुत वायबल पॉइंट शशि ने उठाया है कि इस चीज़ में शशि अगर आप देखें सारी पार्टीज इसमें बिल्कुल एक समान है, कहीं से भी कोई किसी को जो उनको लगता है उनके वोट बैंक के लिए अच्छा है उसको बिल्कुल जो हम बात कर रहे हैं उसमें सारी पार्टीज इसमें तो I think commonality है।
हाँ, सब उठा के पैराशूट लैंडिंग। जिसमें हम दिल्ली की अगर हम बात करें, Dilli Tak पे हम बात कर रहे हैं, तो उसमें अब देखो ना कि मनोज तिवारी को जब लाया गया था तो क्या सोच कर लाया गया था? सीधा सीधा पूर्वांचल के जो तमाम वोट्स हैं उनको अपनी तरफ करने की कोशिश थी। अच्छा, यहाँ पे कोई बहुत बड़ा फेस नज़र नहीं आता। अगर आप पूछें कि bjp के पास ऐसे कौन कौन से लीडर्स हैं जो लीड कर सकते हैं पूरी दिल्ली को, तो उनको समझ में नहीं आ रहा था कि कौन कौन से ऐसे लीडर्स हैं। दो लोग थे जिनमें आपस में बहुत ज़्यादा क्लैशेस थे, मनमुटाव थे। उसके बाद मनोज तिवारी के हाथ में कमान दी गई। अब की बार तो कहा जा रहा है कि बहुत स्ट्रेटेजी के साथ दिल्ली में लड़ना पड़ेगा, पर बहुत ज़्यादा मुश्किल bjp के लिए होने वाला है, वरना तो स्टार कैंपेनर।
मुश्किल होने वाला
हालांकि दिल्ली की जनता जब मुझे ये लगता है जब वो चुनती है तो फेस देख के चुनती है प्रधानमंत्री, क्योंकि दिल्ली की जनता इतनी पढ़ी लिखी
हाँ बिल्कुल,
फैक्टर है,
है कि दिल्ली की जनता जब वोट डालने जाती है तो देखती है कि प्रधानमंत्री का चेहरा कौन है।
कौन बनेगा
मतलब अगर इधर मोदी जी हैं तो उधर कौन है, राहुल गांधी हैं, तो ये चेहरे पे वोटिंग होती है।
उधर, कौन अग्री।
चेहरे पे तो वोटिंग होती है। यहाँ
ये तो हमेशा ही रहा है गुलविश, मतलब लोकसभा इलेक्शन हमेशा ये देखा जाता है कि केंद्र में कौन जीत सकता है। और अभी के कुछ ट्रेंड्स अगर हम देखें, एनालाइज करें, तो ज़्यादातर बार ऐसा महसूस होता है कि एकजुट होकर एक फेस के नाम पे लोग वोट करते हैं लोकसभा इलेक्शंस में ख़ास तौर से। तो दिल्ली में भी वही हमें देखने को मिल सकता है, वो ट्रेंड हो सकता है कि लोग।
एक हम क्योंकि हम यहाँ पर स्टार प्रचारकों की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर मैं कुमार विश्वास का नाम ज़रूर लेना चाहूँगी। इतना मतलब उनका स्टाइल एक उनका अलग स्टाइल है और वो यहाँ तक पहुँचे हैं, लेकिन उनको लिस्ट से ऑब्वियसली रिश्ते कैसे हैं वो तो उनको पता चल गया था, लेकिन कहीं ना कहीं कुमार विश्वास
हाँ बिल्कुल, और उसी स्टाइल की वजह से वो बहुत फेमस रहे।
नहीं,
नहीं गुलविश, नहीं गुलविश
स्टार प्रचारक ना है,
कुमार विश्वास को तो इस लिस्ट में होना ही नहीं था, क्योंकि उनके जो ट्वीट्स होते हैं, आप ट्वीट देख सकते हैं कि उन्होंने पहले ही डाल दिया था कि जब नतीजा आएगा तो केजरीवाल का क्या रिएक्शन होने वाला है।
नहीं हो रहा। हाँ,
तो हमने Dilli Tak पे ये वीडियो भी डाला था कि जिस तरीके से वो केजरीवाल पे हमला बोलते हैं अपने ट्वीट्स पे, साफ तौर पे समझा जा सकता है, तो
तो स्टार प्रचारक नहीं हो
स्टार
प्रचारक तो कभी
सकते,
प्रचारक नहीं हो सकते, लेकिन जैसे
हो नहीं सकते थे।
वहाँ नेगेटिव पब्लिसिटी करेंगे वो।
उनकी इमेज रही है और आज बिल्कुल पार्टी से वो कहाँ उनका स्थान है, तो उस चीज़ को लेके मुझे लगता है कि कहाँ वो थे और कहाँ आ गए पार्टी में।
साइड लाइन है, साइड लाइन है, कहाँ आ गए, अर्श पे फर्श पे। तो इसी तरीके से हम आपको रोज़ Dilli Tak के कैप्सूल में ऐसी स्टोरीज़ दिखाते रहेंगे। जब तक चुनाव का नतीजा नहीं आ जाता हम आपके साथ जुड़े रहेंगे। गुलविश आपके साथ रहेंगी, शशि रहेंगी और तमाम जो हमारे एंकर्स हैं उनको हम लेके आएंगे। आप हमारे वीडियोस को देखते रहिए, लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करिए, ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं और बता सकते हैं कि कौन सी स्टोरीज़ आप और देखना चाहते हैं।
सब्सक्राइब ज़रूर करिए।
बहुत बहुत शुक्रिया।